तो बच्चों, अब हम अपने क्लास नाइन का मैथ्स का फ़र्स्ट चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है नंबर सिस्टम। बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत ही बेसिक चैप्टर है। इस चैप्टर में आप जो भी पढ़ेंगे वो आपकी पूरी मैथ्स में बहुत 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 इंपॉर्टेंट रहेगा और बहुत ज्यादा काम भी आएगा। तो इस चैप्टर को बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। So students, let's start with our first chapter, number system. तो नंबर सिस्टम में बच्चों सबसे पहले जो हम चीज पढ़ेंगे वो है टाइप्स ऑफ नंबर्स। बच्चों जो नंबर्स होते हैं one two three four five six, उन नंबर्स को हम बहुत तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला डिवीजन होता है, सबसे बेसिक डिवीजन होता है नेचुरल नंबर का। नेचुरल नंबर का नेचुरल नंबर कौन से नंबर्स होते हैं बच्चों? One two three four five and hundred, one hundred one, और आगे जाएं तो टू हंड्रेड वन, और इसके भी आगे जाएं तो three five two, three five three, और ऐसे करते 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 सारे नंबर अप टू इंफिनिटी। ये सारे नंबर वन से स्टार्ट होने वाले नंबर और वन से आगे तक इंफिनिटी तक सारे नंबर जो हैं उन नंबर्स के सेट को हम बोलते हैं नेचुरल नंबर्स। बच्चों नेचुरल नंबर्स को हम काउंटिंग नंबर्स भी बोलते हैं, काउंटिंग नंबर्स भी बोलते हैं। काउंटिंग नंबर्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि हम कोई भी चीज को काउंट करते हैं तो हमेशा वन से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं, one two three four five six कुछ भी काउंट करते हैं, one two three four five six ऐसे स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे इस फोटो में आपको बहुत सारी शीप्स गिवन है। अब आपसे कहा जाता है इन शीप्स को काउंट करिए कितनी शीप्स है, तो आप काउंटिंग हमेशा वन से स्टार्ट करेंगे ना, one two three four five six and so on. तो इसीलिए इन्हें बोला जाता है काउंटिंग नंबर्स, क्योंकि ये वन से स्टार्ट होते हैं अप टू इन्फिनिटी जाता है। कोई ऐसे हमारी काउंटिंग भी इन्फिनिटी तक जा सकती है, यहाँ पे कितनी भी शीप्स हो सकती हैं। अब बच्चों सबसे छोटा नेचुरल नंबर कौन सा होता है? भाई ऑब्वियस सी बात है, जब नेचुरल नंबर स्टार्ट ही वन से ही हो रहा है तो सबसे छोटा नंबर नेचुरल नंबर कौन सा होगा? वन ही होगा। तो फिर बच्चों लार्जेस्ट नेचुरल नंबर कौन सा होगा? देखिए नेचुरल नंबर तो इन्फिनिटी तक जा सकते हैं, ठीक है, कोई फिक्स तो है नहीं, तो लार्जेस्ट नेचुरल नंबर इंफिनिटी ही होगा। अब बच्चों हम क्या करते हैं कि नेचुरल नंबर्स को हम एन से डिनोट करते हैं, एन से, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि natural number N is a set of set of all the numbers starting from one. तो ये हुआ हमारा नेचुरल नंबर। मतलब यहाँ पे एन क्या है? एन है set of all the numbers from one to infinity.
इसके बाद में हम बात करते हैं होल नंबर की। नेचुरल नंबर के बाद बात आती है होल नंबर की। बच्चों जैसे नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं ना, वैसे ही होल नंबर बस ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। मतलब कि zero, one, two, three, four and so on up to infinity. ठीक है, ज़ीरो बस इंक्लूड हो गया है नेचुरल नंबर में, तो वो होल नंबर बन गया। मतलब कि होल नंबर के सेट को हम W से रिप्रेजेंट करते हैं, W से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसका मतलब W is equal to क्या हो जाएगा, zero, one, two, three, four and so on. Zero से लेके इंफिनिटी तक के सारे नंबर्स के सेट को हम होल नंबर कहते हैं। अगर यहाँ पे भी हम स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट होल नंबर की बात करें तो वो क्या क्या होंगे बच्चों? स्मॉलेस्ट होल नंबर क्या होगा? देखिए जीरो से क्योंकि होल नंबर स्टार्ट होते हैं तो यहाँ पे स्मॉलेस्ट होल नंबर होगा जीरो, और लार्जेस्ट होल नंबर क्या होगा? लार्जेस्ट होल नंबर होगा इंफिनिटी। अब नेचुरल नंबर और होल नंबर में डिफरेंस क्या है बच्चों? नेचुरल नंबर हमेशा वन से स्टार्ट होते हैं, उसमें जीरो नहीं होता है। वहीं पे होल नंबर जो है जीरो से स्टार्ट होते हैं, उसमें जीरो होता है प्लस सारे नेचुरल नंबर होते हैं। बच्चों नेचुरल नंबर और होल नंबर के बाद हर टाइप का जो नंबर पढ़ते हैं हम वो है इंटीजर्स। अब इंटीजर्स क्या होते हैं? देखिए कोई भी नंबर लीजिए, से हमने नंबर लिया फाइव। अब इस फाइव नंबर के आगे आप एक माइनस साइन लगा दीजिए तो क्या हो गया, माइनस फाइव हो गया। वैसे कोई और नंबर लीजिए, जैसे कि लीजिए आप टू, टू क्या गया, आप माइनस साइन लगा दीजिए तो हो गया माइनस टू। तो बच्चों जैसे कि one two three four five six ये नंबर्स हैं, अगर उन सभी नंबर्स के आगे हम माइनस साइन लगा दें तो वो नेगेटिव नंबर बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? नेगेटिव नंबर बन जाते हैं। तो ये बच्चों ये जो नेगेटिव नंबर्स का सेट है वो माइनस वन से लेके माइनस वन से लेके माइनस इन्फिनिटी तक होता है। मतलब minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six ऐसे करते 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 इन्फिनिटी तक ये नंबर्स होते हैं। तो ये नेगेटिव नंबर्स का सेट होता है एक। तो अगर नेगेटिव नंबर्स को और होल नंबर्स को कंबाइन करके एक सेट बनाया जाए तो वो जो सेट बनता है उसे बोला जाता है इंटीजर। बच्चों इसे हम डिनोट करते हैं z से, and here z is equal to minus five, यहाँ पे डॉट डॉट लगा देते हैं, dot dot dot, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, ये तो हो गया नेगेटिव नंबर। और फिर यहाँ से लिखते हैं whole number one zero one two three four five and so on. मतलब कि देखिए यहाँ से आगे तक, इस पॉइंट से आगे तक ये तो सब हो गए नेगेटिव नंबर्स, और इस पॉइंट से आगे तक ये सारे नंबर्स कौन से हो गए? ये सारे नंबर हो गए हमारे होल नंबर, होल नंबर्स।
और इन दोनों के कंबाइंड सेट को हम बोलते हैं इंटीजर्स। अब फिर से अगर हम यहाँ पे स्मॉलेस्ट इंटीजर लार्जेस्ट इंटीजर की बात करें तो यहाँ पे स्मॉलेस्ट इंटीजर कौन सा होगा? माइनस इंफिनिटी। लार्जेस्ट इंटीजर कौन सा होगा? Positive infinity. बच्चों हम जानते ही हैं नेगेटिव नंबर में जैसे जैसे नंबर की वैल्यू बढ़ती जाती है वैसे वैसे वो नंबर और छोटा होता जाता है। मतलब कि माइनस फोर जो है माइनस फाइव से बड़ा नंबर है, माइनस वन जो है this is the greatest negative integer. मतलब नेगेटिव नंबर्स में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? Minus one. नेगेटिव नंबर में सबसे छोटा नंबर कौन सा है? Minus infinity. होल नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? इंफिनिटी। और होल नंबर में सबसे छोटा नंबर कौन सा है? जीरो। सो आई होप आपको अब ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब एक बात है, यहाँ पे एक बात और समझने की है। कोई नंबर है suppose one by two, one divide by two, ये नंबर कहाँ आएगा बच्चों? ये नंबर नेचुरल नंबर में आएगा, होल नंबर में आएगा या इंटीजर में आएगा? कहां पे आएगा बताइए बच्चों? ये जो नंबर है वन बाय टू वो इन तीनों में से कहीं भी नहीं आएगा। ये एक चौथे टाइप का नंबर है जिसे हम बोलते हैं रैशनल नंबर। तो बच्चों जैसे कि नंबर्स हैं one by two, one by three, two by three, hundred by ninety nine, minus five by six, five by minus six, इस टाइप के जो नंबर्स हैं उन सभी नंबर्स को हम पी बाय क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। मतलब न्यूमरेटर तो हो गया पी, डिनोमिनेटर हो गया क्यू। तो जो भी नंबर पी बाय क्यू की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं उन नंबर्स को बोला जाता है rational number. Rational number. So rational number is the set of all the numbers which can be represented in form of P by Q. Q is set of all the numbers which can be represented in form of P by Q. P by Q की फॉर्म में बच्चों किसी भी नंबर को अगर हम लिख सकते हैं तो वो हर एक रैशनल नंबर ही होता है। अब यहाँ पे ध्यान देने की चीज ये है कि P और Q, ये जो P और ये जो Q है वो दोनों क्या है? जो P एक अलग नंबर है, Q एक अलग नंबर है। जो P है वो एक इंटीजर है, जो Q है वो भी एक इंटीजर है। मतलब कि P की वैल्यू माइनस इंफिनिटी से पॉजिटिव इंफिनिटी तक कुछ भी हो सकती है, और वहीं पे Q की वैल्यू भी माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी तक कुछ भी हो सकती है। मगर यहां पे ध्यान देने की बात यह है कि Q की वैल्यू बस जीरो नहीं हो सकती है, Q की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती है, बाकी माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तक कोई सा भी नंबर हो सकती है। जैसे अब यहीं पे देख लीजिए, ये जो मैंने इतने सारे एग्जांपल्स यहां पे लिखे थे उनमें नजर डालिए। One by two, one by two में P क्या है? वन है, Q क्या है? टू है। P तो है वन, Q है टू, तो P क्या हुआ? एक इंटीजर है, Q क्या है? वो भी एक इंटीजर है। वैसे ही वन बाय थ्री, यहां पे P क्या है? वन है, Q क्या है? थ्री है। टू बाय थ्री में भी यही हो रहा है, P क्या है? टू है, Q क्या है? थ्री है। वैसे अगर इस वाले में देखें तो P क्या है यहाँ पे? माइनस फाइव है, Q क्या है? माइनस, Q है सिक्स। अब फाइव बाय माइनस सिक्स में देखें तो यहाँ पे P तो आ गया फाइव और Q आ गया माइनस सिक्स।
तो ये सब क्या है, सारे रैशनल नंबर हैं। बस ध्यान देने की बात यहाँ पे यह है, याद रखने की बात यह है कि क्यू की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती है। और आप खुद सोच के देखिए, अगर हम क्यू की वैल्यू जीरो रख भी देते हैं, जैसे कि अगर हम कोई नंबर लेते हैं पी बाय क्यू, यहाँ पे हम कह देते हैं कि पी की वैल्यू तो है फाइव और क्यू की वैल्यू है जीरो, इसका मतलब हमने कर दिया फाइव बाय जीरो। अब बच्चों हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बिल्कुल छोटे से थे जब से पढ़ते आ रहे हैं कि किसी भी नंबर को हम जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। This thing is not defined, not defined. इसीलिए हम कह रहे हैं कि क्योंकि डिनोमिनेटर में क्यू आ रहा है तो क्यू की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती है, उसके अलावा वो कोई भी इंटीजर हो सकती है, भले वो पॉजिटिव हो भले वो नेगेटिव हो। वैसे पी की वैल्यू भी पॉजिटिव भी हो सकती है और वो नेगेटिव भी हो सकती है। तो अब आप हो सकता है ऐसा सोच रहे हो कि भाई फिर एक जीरो है, या अगर हम बात करें वन है, या हम बात करें हंड्रेड है, ये सब क्या है? ये क्या एक रैशनल नंबर है? बिल्कुल है बच्चों। यहाँ पे p की वैल्यू है जीरो, q की वैल्यू है वन। अब q की वैल्यू जब वन होती है तो हम उसको लिखते नहीं है, तो यहाँ पे सिर्फ जीरो लिखा रहता है। वैसे ही वन है, सिर्फ सिंगल वन है, तो इसमें p की वैल्यू तो हो गई वन, q की वैल्यू क्या होगी? q की वैल्यू होगी वन। सेम here hundred है, हंड्रेड में p की वैल्यू तो है हंड्रेड, p की वैल्यू है हंड्रेड और q की वैल्यू क्या है यहाँ पे वन है। वैसे अगर हम बात करें माइनस टेन की, तो माइनस टेन में क्या होगा? P की वैल्यू है माइनस टेन, q की वैल्यू है one, ten upon one which is written as minus ten only. यहाँ पे हम माइनस, वहाँ पे डिनोमिनेटर में हम वन नहीं लिखते हैं बार बार। तो बच्चों ये जो भी नंबर अभी हमने पढ़े, ये चारों टाइप के जो नंबर हमने अभी भी पढ़े हैं, उसके अंदर हम एक रिलेशन निकाल सकते हैं। देखिए नेचुरल नंबर क्या है, वन से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक जाने वाले नंबर है। होल नंबर सारे नेचुरल नंबर है प्लस जीरो है, ठीक है। इंटीजर्स क्या है, इंटीजर्स सारे होल नंबर है प्लस सारे नेगेटिव नंबर है, ठीक है। और रैशनल नंबर क्या है, रैशनल नंबर बच्चों सारे इंटीजर हैं प्लस हर वो नंबर जिसके डिनोमिनेटर में वन नहीं है वो भी नंबर्स है। तो हो सकता है आपको ये सब समझ में आ गया हो अच्छे से। चलिए एक क्वेश्चन करते हैं उसके ऊपर, उसको उससे आपको चीजें और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। देखिए हमें क्वेश्चन दे रखा है, state whether following numbers are natural number, whole number, integer और रैशनल नंबर। हमें नंबर्स को देख के बताना है कि ये नेचुरल नंबर है, होल नंबर है, इंटीजर है या रैशनल नंबर है, या ये सभी कुछ है। तो देखिए फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड क्या है, ये एक नेचुरल नंबर तो है क्योंकि काउंटिंग नंबर है, आप कुछ भी काउंट करेंगे तो वो फाइव थाउजेंड तक तो आपकी काउंटिंग तो पहुंच ही जाती है ना। तो ये क्या हुए, एक तरह के नेचुरल नंबर तो हो ही गए एन।
अब देखिए ये होल नंबर है क्या? देखिए होल नंबर में वो सारे नंबर्स आते हैं जो नेचुरल नंबर में है, इसका मतलब ये होल नंबर भी है, ठीक है। इसके बाद में क्या ये इंटीजर है? बच्चों ये एक होल नंबर है तो इसको इंटीजर भी होना ही पड़ेगा, क्योंकि इंटीजर के अंदर सारे होल नंबर होते हैं, इसलिए z, z भी है, z को हम इंटीजर से इंटीजर के लिए लिखते हैं। अभी क्या ये रैशनल नंबर है? देखिए इसके लिए इसको p by q की फॉर्म में होना चाहिए। यहाँ पे p की वैल्यू है 5000 और q की वैल्यू क्या है? q की वैल्यू है 1। इसका मतलब ये एक रैशनल नंबर भी है, ठीक है। Minus three nine nine, minus three ninety nine, क्या ये एक नेचुरल नंबर है? बच्चों natural numbers are counting number, और हम कभी भी नेगेटिव में काउंटिंग नहीं करते हैं। कभी हमें शीप्स काउंट करनी तो हम ऐसे काउंट नहीं करेंगे उन्हें कि minus one sheep, minus two sheep, minus three sheep, हमेशा हम उन्हें वन टू थ्री फोर से काउंट करेंगे। इसका मतलब minus three ninety nine natural number में नहीं आता, ठीक है। तो ये नेचुरल नंबर तो नहीं है। तो अब क्या ये होल नंबर है? बच्चों ये होल नंबर भी नहीं हो सकता। होल नंबर भी हमने देखा था हमेशा पॉजिटिव ही होते हैं। अब अगर हम देखें इंटीजर है या नहीं है, तो ये एक नेगेटिव नंबर है, इसलिए ये एक इंटीजर तो है, z तो ये है, पर अब क्या ये एक रैशनल नंबर है? बिल्कुल है। इसको हम p by Q की फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं, p की वैल्यू हो गई माइनस थ्री नाइनटी नाइन और q की वैल्यू हो गई वन, इसलिए ये q भी है। अब बात करते हैं वन बाय टू की। तो वन बाय टू जो है वो नेचुरल नंबर तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि हम काउंटिंग में कभी भी वन बाय टू तो लिख ही, बोल ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये नेचुरल नंबर तो नहीं हुआ। अब ये होल नंबर भी नहीं होगा, तो और ये क्या हो सकता है? इंटीजर हो सकता है क्या? ये इंटीजर भी नहीं हो सकता, क्योंकि इंटीजर्स क्या है? होल नंबर्स प्लस नेगेटिव, जो भी नेगेटिव नंबर्स हैं वो, इसका मतलब कि ये एक इंटीजर भी नहीं है। पर क्या एक रैशनल नंबर है? बिल्कुल है, क्योंकि इसे p by Q की फॉर्म में लिखा जा सकता है। जीरो, जीरो क्या एक नेचुरल नंबर है? हमने देखा था जीरो नेचुरल नंबर नहीं होता है। होल नंबर, क्या जीरो एक होल नंबर है? बिल्कुल है, जीरो एक होल नंबर है, क्योंकि होल नंबर जो है वो जीरो से ही स्टार्ट होते हैं। In fact zero is the smallest whole number. क्या जीरो एक इंटीजर है? बिल्कुल है। क्यों है? क्योंकि होल नंबर इंटीजर का ही पार्ट होते हैं। होल नंबर जो है वो इंटीजर का ही एक पार्ट होते हैं। अब क्या एक रैशनल नंबर है? बिल्कुल है, रैशनल नंबर भी है ये। फिर बात करते हैं minus hundred upon minus five की। ये नेचुरल नंबर हो नहीं सकता, होल नंबर हो नहीं सकता। क्या ये इंटीजर हो सकता है? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव नंबर्स तो है, पर बच्चों क्योंकि ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है तो ये इंटीजर तो नहीं है, ठीक है। क्या ये रैशनल नंबर है? बिल्कुल है, ये रैशनल नंबर तो है ही सही। अब ये फ्रैक्शन में थे इस वजह से ये इंटीजर नहीं हुए, पर ये फ्रैक्शन में थे इसीलिए इसीलिए रैशनल नंबर हो गए। तो इससे हम एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं All the natural numbers are rational numbers. जितने भी नेचुरल नंबर्स होते हैं वो सारे नेचुरल नंबर होते हैं। वैसे ही ऑल the whole numbers, यहाँ पे होल नंबर्स भी लिख देता हूं मैं, all the whole numbers are also rational numbers. यहाँ पे मैं इंटीजर भी जोड़ देता हूं, all the integers are also rational numbers, but all the rational numbers are not natural number. बच्चों सारे रैशनल नंबर नेचुरल नंबर्स हो जरूरी नहीं है। और सिर्फ नेचुरल नंबर क्यों, सारे रैशनल नंबर होल नंबर हो ये भी जरूरी नहीं है। और सिर्फ होल नंबर ही क्यों, सारे रैशनल नंबर इंटीजर्स हो ये भी जरूरी नहीं है। जैसे कि इसी एग्जांपल को देख लीजिए, ये जो नंबर है वो एक रैशनल नंबर है, पर ये नेचुरल नंबर होल नंबर या इंटीजर नहीं है। वन बाय टू ये नेचुरल नंबर होल नंबर या इंटीजर नहीं है। पर फाइव थाउजेंड को देखिए, ये नेचुरल नंबर भी है, होल नंबर भी है, इंटीजर भी है और रैशनल नंबर भी है। सो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा natural number, whole number, integer और रैशनल नंबर का कॉन्सेप्ट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों आप बहुत छोटे से थे तब से आप नंबर लाइन पढ़ते हुए जरूर आ रहे होंगे। अब हम इन नंबर्स को जो भी हमने पीछे देखे हैं उन सभी नंबर्स को हम नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करके देखेंगे। तो बच्चों नंबर लाइन क्या होती है? नंबर लाइन एक सिंपल सी लाइन ही होती है, कुछ ऐसी एक लाइन होती है जिसके यहाँ पे दोनों साइड एरो बने होते हैं, इसे हम नंबर लाइन बोलते हैं आज तक, ठीक है। अब हम इस नंबर लाइन पे सबसे पहले नेचुरल नंबर को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? नेचुरल नंबर को, नेचुरल नंबर्स को हम इस लाइन पे रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। कैसे दिखाएंगे, कैसे दिखाएंगे कि इस लाइन पे नेचुरल नंबर्स हैं? तो बच्चों उसके लिए सबसे पहले आपको एक पॉइंट लेना पड़ेगा। कोई भी एक पॉइंट ले लीजिए, अराउंड सेंटर के थोड़ा सा पास में ले लीजिए, इसको नाम दे दीजिए कि ये नंबर वन है, ठीक है। अब इसके राइट हैंड साइड में याद रखिए, राइट में, राइट में इक्वल डिस्टेंस पे, इक्वल डिस्टेंस पे कुछ पॉइंट्स बना दीजिए। जैसे कि यहां से वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे मैं एक और पॉइंट बना देता हूं, फिर इस पॉइंट से एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे मैं एक पॉइंट और बना देता हूं। यहां मैं लिख देता हूं ये वन सेंटीमीटर है, ये भी वन सेंटीमीटर है, यहां से भी वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक और पॉइंट, यहां से वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक और पॉइंट, इस तरह से मैं पॉइंट्स बना देता हूं। अब यहाँ पे जरूरी नहीं है आप वन सेंटीमीटर ही लें, आप यहाँ पे वन मिलीमीटर भी ले सकते हैं, टू सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, टेन सेंटीमीटर भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, पर ये इक्वल होने जरूरी है बस, ठीक है। ये तो हो गया नंबर वन। अब इसके बाद में काउंटिंग स्टार्ट कर दीजिए। ये नंबर टू, ये नंबर थ्री, ये नंबर फोर, ये नंबर फाइव, ये number six and so on. ये जो एरो है इधर के डायरेक्शन में वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि एंड सो ऑन, मतलब इसके आगे के सारे नंबर्स। पर देखिए अब इस एरो की तो हमें जरूरत ही नहीं है, यहाँ पे तो एरो बनाने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि स्मॉलेस्ट नंबर तो वन है, इसके लेफ्ट में तो कोई नंबर्स आने ही नहीं है, इसलिए हम इस एरो को यहां से हटा सकते हैं। तो बच्चों यहां पे हमने हमारे नेचुरल नंबर्स को एक नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर दिया है।
अब ये तो वही नेचुरल नंबर की बात। अगर हम होल नंबर को इस नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना चाहें तो कैसे करेंगे? देखिए होल नंबर को भी इस नेचुरल नंबर इस लाइन पे रिप्रेजेंट करने के लिए हम बिल्कुल वही करेंगे जो यहाँ किया था। पर हमने यहाँ पे जो हमारी स्टार्टिंग करी थी वो नंबर वन से करी थी, बस हम यहाँ पे इसी स्टार्टिंग को ज़ीरो से कर देंगे। मतलब सबसे पहला पॉइंट पॉइंट जो मार्क करेंगे वो होगा ज़ीरो, जो कि इस लाइन के बिल्कुल सेंटर में होगा। और इसके बाद राइट हैंड साइड में वन सेंटीमीटर के गैप से हम पॉइंट्स मार्क करना चालू करेंगे। और फिर यहाँ पे नंबरिंग काउंट कर, लिखना चालू करेंगे zero one two three four five six and so on towards right. और सेम बात यहाँ पे भी है, यहाँ पे लेफ्ट में क्योंकि और नंबर्स नहीं है इसलिए हम इस लाइन को एक्सटेंड नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ नहीं लिख रहे हैं। जबकि इस लाइन को यहाँ पे हम एक्सटेंड करेंगे कि यहाँ से ये जो नंबर्स है वो इन्फिनिटी तक जाने वाले हैं। अब हम इंटीजर को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे? देखिए हमने देखा था इंटीजर्स क्या होते हैं। देखिए इंटीजर्स होते हैं सारे होल नंबर और सारे नेगेटिव नंबर। तो होल नंबर को तो हमने देखा कि किस तरीके से नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट किया जाता है। अब नेगेटिव नंबर्स को किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे? देखिए ज़ीरो से राइट हैंड साइड में हम मूव कर रहे हैं तो हमें पॉजिटिव नंबर्स मिल रहे हैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में, one two three four five six. अब अगर हम ज़ीरो से लेफ्ट हैंड साइड में मूव करेंगे, लेफ्ट में मूव करें तो हमें नेगेटिव नंबर मिलने लगेंगे। ज़ीरो के जस्ट पहले नेगेटिव नंबर कौन सा होगा? माइनस वन होगा। उसके जस्ट पहले कौन सा नंबर होगा? माइनस टू होगा। उसके पहले माइनस थ्री होगा, उसके पहले माइनस फोर होगा एंड सो ऑन। यहाँ पे भी ध्यान रखना यही है कि ये जो गैप है वो भी वन सेंटीमीटर का ही होगा, मतलब कि ये इक्वल होगा, ये जो गैप है ये इक्वल होगा इन वाले गैप्स के, ठीक है। तो ज़ीरो के राइट हैंड साइड में तो हम पॉजिटिव नंबर्स लिखते हैं, ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड में हम नेगेटिव नंबर्स को लिखते हैं। और क्योंकि ये नंबर जो है वो आगे इन्फिनिटी तक जा रहे हैं इसलिए हमें यहाँ पे एरो बनाना पड़ेगा। ये एरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये जो नंबर्स है वो आगे इन्फिनिटी तक जा रहे हैं। यहाँ पे ये एरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये नंबर्स आगे इन्फिनिटी तक जा रहे हैं, ठीक है। तो ये अब रिप्रेजेंटेशन हो गया है हमारा इंटीजर्स का ऑन नंबर लाइन। तो अब ये देखिए कि यहाँ पे मैंने एक और नंबर लाइन ड्रॉ करी है। इस नंबर लाइन में हमने देखा कि ये वन से लेके आगे इन्फिनिटी तक ये तो थे नेचुरल नंबर, ज़ीरो से लेके ये आगे तक ये सब थे होल नंबर, और यहां से लेके इस एंड से लेके इस एंड तक ये सब थे इंटीजर्स। पर अब हम रैशनल नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? तो बच्चों रैशनल नंबर को नंबर लाइन पे कैसे लोकेट करेंगे? देखिए रैशनल नंबर को नंबर लाइन पे लोकेट करना थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। क्या प्रॉब्लम्स आएंगी उसमें, उसको समझने के लिए छोटी सी नंबर लाइन ड्रॉ करते हैं।
देखिए, ये एक छोटी सी नंबर लाइन है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ दो नंबर्स हैं, इसके लेफ्ट में भी दो ही नंबर्स हैं, टोटल पाँच नंबर्स यहाँ पे, पाँच इंटीजर्स यहाँ पे लोकेट हो रखे हैं, ठीक है। अब देखिए, हम जीरो से लेके वन के बीच में जितने भी रैशनल नंबर्स हैं उन सबको यहाँ पे लोकेट करना चाहते हैं। तो देखिए, जीरो से वन के बीच में तो बहुत सारे रैशनल नंबर्स होंगे, जैसे कि one by two, one by two क्या है, एक रैशनल नंबर है और जीरो से वन के बीच में आ रहा है, ठीक है। One by three, one by three, one by four, one by five, ऐसे करते करते न जाने कितने सारे तो ये रैशनल नंबर्स जीरो से वन के बीच में ही आ रहे हैं। और उसके बाद में देखिए zero, one by ten, one by one hundred, one by one thousand, one by one lakh, ये सारे नंबर्स, ये सारे नंबर्स भी तो जीरो से वन के बीच में आ रहे हैं और ये सारे ही रैशनल नंबर्स भी हैं। तो जीरो से लेके वन के बीच में इतने सारे नंबर्स को लोकेट करना तो पॉसिबल ही नहीं है, because there are infinite number of rational numbers between zero and one. तो जीरो वन के बीच में infinite number of rational numbers है, वन और टू के बीच में भी infinite number of rational numbers होंगे, जीरो और वन माइनस वन के बीच में भी होंगे, माइनस वन और माइनस टू के बीच में भी होंगे। तो बच्चों, इतने सारे रैशनल नंबर्स को यहाँ पे नंबर लाइन पे डिनोट करना बहुत मुश्किल है। इसलिए हम क्या करते हैं, हम कोई फिक्स रैशनल नंबर्स हैं उन्हीं को नंबर लाइन पे लोकेट करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर हमें से कहा जाए कि locate, locate one by two on number line, हमें कहा जाता है वन बाय टू को इस नंबर लाइन पे लोकेट करना है, तब ये बड़ा आसान काम है। उसके लिए तो हमें सिंपली क्या करना है, जीरो और वन इन दोनों के बिल्कुल बीच में जो जगह है, जी बीच का जो पॉइंट है वही पॉइंट वन बाय टू होगा, क्योंकि वन बाय टू तो बिल्कुल हाफ होता है ना जीरो और वन का। अब ऐसे हमसे कहा जाए कि locate one by four on number line, अब वन बाय फोर को नंबर लाइन पे कैसे लोकेट करेंगे? देखिए वन बाय फोर जीरो और वन बाय टू इन दोनों के बिल्कुल बीच में आता है, ठीक है। तो जीरो और वन बाय टू को बिल्कुल बीच का पॉइंट लीजिए, बहुत स्केल से मेजर करके बहुत प्रिसाइसली इसको लीजिए और यहां मार्क कर दीजिए वन बाय फोर। अब सपोज हमें कहा जाता है कि locate one by eight on number line, one by eight को आप कैसे लोकेट करेंगे? देख, देखिए वन बाय एट जो है वो जीरो और वन बाय फोर के बिल्कुल बीच में आएगा। जीरो और वन बाय फोर के बिल्कुल बीच में पॉइंट लीजिए और यहाँ पे मार्क कर दीजिए वन बाय एट। वैसे एक बार हमें कहा जाए कि locate one, one by two on number line, हमें वन, वन बाय टू को नंबर लाइन पे लोकेट करना है, तो इसका मतलब क्या हो, वन, वन बाय टू क्या होता है, वन, वन बाय टू क्या होता है, थ्री बाय टू होता है, two into one plus one, three by two. अब थ्री बाय टू जो है वो वन और टू के बिल्कुल बीच में आता है, ठीक है। तो वन और टू का जो भी डिस्टेंस है उसके बिल्कुल बीच का पॉइंट लीजिए आप, तो ये हो गया थ्री बाय टू या फिर वन, वन बाय टू।
तो बच्चों कुछ इस तरीके से हमें रैशनल नंबर्स को नंबर लाइन पर लोकेट करना पड़ता है। पर अगर हमसे कहा जाए कि सारे नंबर्स का, सारे रैशनल नंबर्स को नंबर लाइन पर लोकेट कर दिया जाए तो ये पॉसिबल नहीं है। पर बच्चों जो अभी हमने तरीका देखा नंबर लाइन पे नंबर्स को लोकेट करने का, वो वैसे तो ठीक तरीका है, पर जब बड़े कॉम्प्लिकेटेड नंबर आ जाते हैं, जैसे फाइव बाय थ्री आ जाता है, तो ऐसे नंबर्स को उस तरीके से कैलकुलेशन करके हम लोकेट नहीं कर सकते। तो इसके लिए हमें थोड़ा कुछ अलग स्ट्रेटेजी यूज में लेनी पड़ेगी। देखते हैं क्या करना पड़ेगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए हमें कहा जा रहा है कि फाइव बाई थ्री को नंबर लाइन पर लोकेट करना है। तो बच्चों इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आप अपनी नंबर लाइन को ड्रॉ करिए। उसके बाद में बिल्कुल सेंटर में आप लीजिए अपना point O which is zero. इसको मैं ओ कह रहा हूं, ठीक है। इस पॉइंट को नाम दे दिया मैंने ओ। अब जो आपका ये जो रैशनल नंबर है उसका जो न्यूमरेटर है फाइव, उस इंटीजर को आप नंबर लाइन पर लोकेट करिए। देखिए फाइव क्योंकि पॉजिटिव है तो वो जीरो से राइट हैंड साइड में जाएगा। इसको फाइव को लोकेट करने के लिए हमें यहाँ पे फाइव डिविजन्स बनाने पड़ेंगे, तो बना लेते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, one two three four five, और यहाँ पे लिख देता हूं मैं फाइव। ये सब इक्वल डिस्टेंस पे है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर और ये फाइव है। ये काम करने के बाद ये जो बीच के पॉइंट्स बनाए थे इन्हें हटा देते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जीरो से लेके एक पॉइंट लोकेट कर दिया which is five. अब इसको भी मैं नाम देता हूँ, इस पॉइंट को भी, इसको नाम दे देते हैं पी। ये ओ है, ये पी है, ठीक है। अब देखिए डिनोमिनेटर में फाइव है, सॉरी थ्री है, ठीक है। तो जीरो से लेके फाइव तक जो भी ये मेजरमेंट है उसके तीन पार्ट करिए, तीन इक्वल पार्ट करिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड। ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट। थोड़ा इक्वल नहीं, इसको सही करना पड़ेगा। ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट और ये third part, first second third, ठीक है। तो अब ये बच्चों फाइव बाई थ्री जो है वो कहाँ आएगा, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, ये है हमारा फाइव बाई थ्री वाला पॉइंट, इसको हम नाम दे देते हैं ए। बच्चों ये वाला जो पॉइंट है ये है हमारा फाइव बाई टू वाला पॉइंट, इसको नाम दे देते हैं हम बी। और ये वाला जो पॉइंट।